Subscribe S L B Hindi Tricky YouTube channel.
प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार। मैं हाजिर हूँ प्राध्यापक शांतिलाल विश्नोई आपके लिए लेकर आज का नया विषय कक्षा बारह अनिवार्य हिंदी की पाठ्य पुस्तक सृजन का अध्याय नंबर नौ लेकर, जिसका शीर्षक है मेरा नया बचपन। कवित्री है सुभद्रा कुमारी चौहान। मेरा नया बचपन, सुभद्रा कुमारी चौहान। तो सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म उन्नीस सौ चार में हुआ, जबकि उनका देह अवसान, देह का अंत, शरीर का अंत उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ। तो ये पाठ शुरू करूँ इससे पहले मेरा आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को आप पूरा देखें और अन्य वीडियो के लिए आप डिस्क्रिप्शन का जो लिंक है उस पर क्लिक करें। अधिक से अधिक अपने मित्रों को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब इस चैनल को करवाएं, ताकि जैसा ही मेरे वीडियो अपलोड हो तो आप तक तुरंत पहुंच सके। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज का अध्याय। अपने समय की लोकप्रिय कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म प्रयाग में हुआ था और उनकी आरंभिक शिक्षा भी प्रयाग में वहीं हुई। साहित्य के प्रति उनकी रुचि बचपन से ही थी और पाँच वर्ष की आयु में उन्होंने पहली कविता लिखी थी। देखिए, इस बात से उनकी प्रतिभा का पता लगता है कि वो कितनी प्रतिभाशाली कवित्री थी। पाँच वर्ष की आयु में इन्होंने अपनी पहली कविता लिखी। इन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय भागीदारी की, कई बार जेल भी गई। वे साहित्य और राजनीति में समान रूप से सफल रही। जितनी ये साहित्य में सफल थी उतनी ही ये राजनीति में भी सफल रही और इनकी कविताओं का मुख्य स्वर ही है देशभक्ति की भावना, राष्ट्र प्रेम। मूलतः वे कवयित्री थी। मूल रूप से सुभद्रा कुमारी चौहान कवयित्री थी। उनकी कविताओं में दो प्रवृत्तियां मुख्य रूप से देखने को मिलती है। दो प्रवृत्तियां दो प्रकार से वो काव्य रचनाएं करती है। प्रथम प्रवृत्ति है राष्ट्रीय भावना और दूसरी है घरेलू जीवन। उनकी अधिकतर कविताएं राष्ट्रीय भावना और घरेलू जीवन पर केंद्रित है। उनकी राष्ट्रीय भावना से युक्त कविताओं पर समसामयिक घटनाओं यानी तत्कालीन उस समय की घटनाएं, राष्ट्र प्रेम और संस्कृति की गहरी छाप मिलती है। उनमें काव्य प्रतिभा नैसर्गिक थी, प्राकृतिक थी, कोई बनावटी नहीं थी। इसलिए उनकी काव्य शैली की प्रमुख विशेषता यह है कि वे जटिल से जटिल विषय को सहज और सरल शब्दों में व्यक्त कर देती है। भाव और अभिव्यक्ति का इतना गहरा तादात्म्य बहुत कम रचनाकारों में मिलता है, जैसा सुभद्रा कुमारी चौहान के काव्य में मिलता है। भाव और अभिव्यक्ति का गहरा तादात्म्य। इसलिए इसलिए कोई भी भाव उनकी कविता में आरोपित नहीं लगता, ऊपर से थोपा हुआ नहीं लगता। बुंदेलखंड में गाए जाने वाले लोकगीत के छंद में, देखिए ध्यान दीजिए, बुंदेलखंड में गाया जाने वाला लोकगीत और उसके छंद में उन्होंने एक कविता लिखी थी, झांसी की रानी। तो बुंदेलखंड में गाए जाने वाले लोकगीत के छंद में झांसी की रानी जैसी ओजस्वी कविता उनकी प्रतिभा और दृष्टि दोनों की परिचायक है। उनकी क्या प्रतिभा है और उनकी क्या साहित्यिक दृष्टि है, इन दोनों का हमें परिचय प्राप्त करना है तो हम पढ़े झांसी की रानी। इसलिए अंग्रेज सरकार ने इस कविता को जब्त कर लिया था, लेकिन यह सभी लोगों को कंठस्थ थी। इस कविता की सरल किंतु ओज भरी पंक्तियों ने हिंदी भाषाभाषी जनता को खूब प्रेरित किया। आज भी हमें यह मौखिक रूप से याद है, आज भी हमारी जुबान पर यह कविता राज करती है। सुभद्रा कुमारी चौहान ने कहानी और निबंध विधाओं में भी लिखा। कविता के अतिरिक्त इन्होंने कहानी और निबंध भी लिखे। बिखरे मोती और उन्मादिनी उनकी कहानियों के संकलन है। बिखरे मोती और उन्मादिनी उनकी कहानियों के संकलन है। उनकी कहानियों में उदात्त आदर्शवाद की अभिव्यक्ति मिलती है, एक उच्च आदर्शवाद की अभिव्यक्ति मिलती है। तो उनकी कहानियों में उदात्त आदर्शवाद को अभिव्यक्ति मिलती है। उदात्त का अर्थ होता है एक उच्च और श्रेष्ठ आदर्शवाद का स्तर। सुभद्रा कुमारी चौहान को उनकी कहानियों पर दो बार सेक्सरिया पुरस्कार मिला है। देखिए यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, सनसरिया लिखा हुआ है, जबकि यह है सेक्सरिया पुरस्कार जो हिंदी साहित्य सम्मेलन की ओर से दिया जाता है, वह इनको दो बार मिला। तो पुरस्कार का नाम क्या है, दोबारा देख लीजिए आप, सेक्सरिया पुरस्कार। तो इस नाम से जाने, यहाँ पे मिसप्रिंट दिया हुआ है। तो सेक्सरिया पुरस्कार इनको मिला। उनके निबंध भी समसामयिक समस्याओं पर केंद्रित है। उनकी पहचान एक सजग कवित्री के रूप में है। उनकी पहचान एक सजग कवयित्री के रूप में है, जिसने राष्ट्रीय चेतना और हृदय की कोमल भावनाओं को सहजता से अभिव्यक्ति दी है। शिल्प के लिए कोई विशेष आग्रह उनकी रचनाओं में नहीं मिलता, यानी चमक दमक का प्रयोग करें, आकर्षक भाषा का प्रयोग करें, शब्द जाल में कविताओं को बांधें, इस कला का उन्होंने ज़्यादा कोई प्रयोग नहीं किया है। अब यहाँ पर इनकी ये कविता है मेरा बचपन। मेरा बचपन कविता में जीवन की बाल्य अवस्था को जिस सादगी और भाव प्रवणता के साथ सुभद्रा कुमारी चौहान ने ढाला है, उनकी यह विशिष्ट उपलब्धि है। बचपन को लेकर लिखी यह कविता अपने आप में अपने तरह की एक दुर्लभ कविता है, यानी ऐसी कविताएं अन्यत्र आपको पढ़ने के लिए नहीं मिलेगी जिसका शीर्षक क्या रखा गया है, बचपन। बचपन जीवन का सबसे सुंदर समय होता है, वही कवयित्री याद कर रही है और अपनी बेटी के रूप में उस बचपन को पुनः प्राप्त करती है, जहाँ किसी प्रकार का तनाव नहीं होता। अपनी बेटी के साथ लेखिका का खोया हुआ बचपन पुनः लौट आता है। लेखिका अपने बचपन को लेकर उधेड़बुन में है, उसकी याद में वह दुखी है और जैसे ही वह अपनी बेटी को हंसते हुए खेलते हुए देखती है तो लेखिका कहती है कि वह मेरा बचपन पुनः लौट आया। ये कवित्री के भाव है। जैसे ही अपनी बेटी को देखती है कवित्री तो उसे अपने खोया हुआ बचपन पुनः मिल जाता है, ऐसा एहसास होता है।
अब देखिए अपने चलते हैं कविता की ओर। अब कविता देखिए मेरा बचपन। तो यहाँ पर हम एक एक अंतरे के रूप में चार चार पंक्तियों की व्याख्या करेंगे। तो क्या कह रही है कवित्री? पहली पंक्तियों में वो कह रही है, बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी, चिंता रहित खेलना खाना व फिरना निर्भय स्वच्छंद, कैसे भूला जा सकता है बचपन का अतुलित आनंद। प्रिय विद्यार्थी, यहाँ देखिए कवित्री क्या कह रही है। कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान कहती है कि हे मेरे बचपन, मुझे बार बार तेरी याद आती है, मुझे बार बार तेरी मधुर स्मृतियाँ याद आती है। तू मेरी संपूर्ण मस्ती, मेरा संपूर्ण आनंद और मेरे जीवन की संपूर्ण खुशी है, तू अपने साथ ले गया। कवित्री कह रही है कि वह मेरा बचपन इतना आनंददायक था, इतना सुखों से परिपूर्ण था कि उसमें खेलना, खाना और बिना किसी भय के स्वच्छंद रूप से विचरण करना कैसे भूला जा सकता है। कहने का आशय यह है कि बचपन एक ऐसी अवस्था है जिसमें किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं होती। खेलना, खाना, इधर उधर घूमना फिरना, भय रहित रहना और बिल्कुल स्वतंत्रता के साथ जीवन जीना, जो एक ऐसा जीवन होता है। कवित्री कह रही है कि हे बचपन, उसको कैसे भूला जा सकता है, अर्थात उसको मैं नहीं भूल सकती क्योंकि वह मेरा बचपन, वह मेरे बचपन की अवस्था ऐसी थी जिसमें आनंद की कोई सीमा नहीं थी, अर्थात उसमें अपार आनंद था जो मुझे बार बार याद आ रहा है। दूसरी पंक्ति में कवित्री दूसरे अंतरे में क्या कह रही है? दूसरे अंतरे में वो कह रही है कि ऊंच नीच का ज्ञान नहीं था, छुआछूत किसने जानी, बनी हुई थी वहां झोंपड़ी और चिथड़ों में रानी, किए दूध के कुल्ले मैंने चूस अंगूठा सुधा पान किया, किलकारी किलोल मचाकर सूना घर आबाद किया। कवित्री कहती है, कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान कहती है कि बचपन एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें ऊंच नीच का कोई भेद नहीं होता, ऊंच नीच का किसी प्रकार का ज्ञान नहीं होता। हमें यह पता नहीं होना होता कि हम किसके साथ खेलें, किसके साथ बैठें, किसके साथ उठें, किसका हम स्पर्श करें, कौन अच्छा है कौन बुरा है, इस बात की जानकारी नहीं होती और बचपन में किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होता। उसमें तो केवल और केवल खेल के लिए हमें एक छोटी सी झोंपड़ी चाहिए, अर्थात हम खेल के लिए छोटी सी झोंपड़ी बना लेते हैं और उसमें गुड्डे गुड़ियों का खेल खेलते हैं और उसमें रानी शब्द यहाँ पर गुड्डे गुड़ियों का खेल है उसके लिए आया और उसके लिए चिथड़ों की विशेष वेशभूषा बनाकर हम उस गुड्डे गुड़ियों की रानी के साथ खेलते हैं। तो वहाँ पर तो तिनकों की झोंपड़ी होती है और चिथड़ों में रानी होती है, अर्थात खेल ही सब कुछ होता है। फिर वो कहती है, कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान कहती है कि मैंने मेरे बचपन में जी भर कर दूध पिया। और बचपन में एक बच्चों की विशेष आदत होती है अंगूठा चूसने की, तो कवित्री कह रही है कि उसका स्वाद भी, अंगूठा चूसने का स्वाद भी अपने आप में अमृत तुल्य था। कहने का आशय यह है कि जब अंगूठा चूसा जाता था तो उसमें भी अमृत का आभास होता था। और बचपन में मैंने किलकारी करके, हंसी खुशी से चित्कारें करके जो एक सूना घर था उसको मैंने एक तरीके से खुशियों से भर दिया, उसको आबाद कर दिया। तो इन चार पंक्तियों में ये कवित्री के भाव थे। अब आगे की अंतरे में कवित्री क्या कह रही है, रोना और मचल जाना भी क्या आनंद दिलाते थे, रोना और मचल जाना भी क्या आनंद दिलाते थे, बड़े बड़े मोती से आंसू जयमाला पहनाते थे। मैं रोई माँ काम छोड़कर आई, मुझको उठा लिया, झाड़ पोंछ कर चूम चूम कर गीले गालों को सुखा दिया। तो इनमें कवित्री क्या कह रही है, अपने बचपन में जो रोने धोने की अवस्था है उसके बारे में कह रही है। कवित्री अपने बचपन का वर्णन करती हुई कह रही है कि बचपन में रोना, उल्लासना, चित्कारे करना, किलोले करना, ये एक आम बात होती है। इससे बच्चे को और उसके परिवार के सदस्यों को खूब आनंद मिलता है। तो मैं भी जब बचपन में रोती थी, आंखों से आंसू आते थे, तो वे आंखों में आए हुए आंसू इतने परिवार के सदस्यों को भी आनंदित करवाते थे, आनंद महसूस करवाते थे। इसलिए लेखिका ने उन आंसुओं को जयमाला के मोती कहा और वे आंसू टपक टपक कर जब गले से नीचे उतरते थे तो ऐसा आभास होता था मानो कोई जयमाला पहनी हुई है। तो कवित्री कह रही है कि जब मैं रोती थी तो माँ घर का संपूर्ण काम छोड़कर मुझे अपनी गोदी में उठा लेती थी। वह चूम चाम कर, झाड़ पोंछ कर, शरीर पे लगी हुई रज को साफ करके, मेरे गालों को आंसुओं से जो तर थे उनको सुखा करके और मुझे अतिशय बहुत अधिक प्रेम प्रदान करती थी। मुझे प्रेम से वह पुचकारती थी और जैसे तैसे करके वह मुझे रोने से चुप करा देती थी। आगे के अंतरे में कवित्री कह रही है कि दादा ने चंदा दिखलाया, नैन नीर युत दमक उठे। पानी से, नीर से युक्त, आंसुओं से सराबोर, दमकने का अर्थ चमकना। दादा ने चंदा दिखलाया, नैन नीर युत दमक उठे, धुली हुई मुस्कान देखकर सबके चेहरे चमक उठे। वह सुख का साम्राज्य छोड़कर मैं मतवाली बड़ी हुई, लुटी हुई कुछ ठगी हुई सी दौड़ द्वार पर खड़ी हुई।
कवित्री अपने बचपन से निकलकर युवा अवस्था में आने का वर्णन कर रही है। कवित्री कहती है कि जब मैं रोती थी तो मेरे दादाजी मुझे आसमान में चंद्रमा दिखाकर रोने से चुप कराते थे, और जैसे ही मैं चंद्रमा देखती थी तो मैं चुप हो जाती थी, और चुप होने पर मेरे नेत्र जो आंसुओं से युक्त थे उसमें आंसुओं की बूंदें अभी थी, वो चंद्रमा को देखकर चमक जाते थे, और मेरे चमके हुए चेहरे को देखकर, मेरी उस मुस्कान को देखकर घर के सभी सदस्य हैं वो प्रसन्न हो जाते थे। इस तरह मेरा बचपन अत्यंत सुखों से परिपूर्ण था, अत्यंत आनंदित का पल था। परंतु जैसे जैसे अवस्था बढ़ी वैसे वैसे मेरा ये सुख का जो साम्राज्य था, मेरा जो ये आनंद का साम्राज्य था, ये बहुत पीछे छूट गया और मैंने युवा अवस्था में प्रवेश कर लिया। मेरी युवा अवस्था में प्रवेश करते ही या मैं जैसे ही जवानी की अवस्था में प्रवेश कर लेती हूँ तो ये मेरे मस्ती का जो वातावरण है, मस्ती की जो उम्र है, यह पीछे रह जाती है। इस प्रकार मैं अपने आप को कुछ ठगी हुई सी, कुछ लुटी हुई सी एक मतवाली किशोरी के रूप में महसूस करती हूँ, जो मैं युवा अवस्था के द्वार पर आकर अब खड़ी हो गई। अब जैसे ही युवा अवस्था आती है तो ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, उसमें लज्जा होती है, उसमें एक उमंग होती है, आगामी जीवन को लेकर अनेक प्रकार के सपने होते हैं। तो लेख यहाँ पर कवित्री क्या कह रही है देखिए, इन चार पंक्तियों में कवित्री कह रही है कि लाज भरी आंखें थी मेरी, मन में उमंग रंगीली थी, तान रसीली थी कानों में, मैं चंचल छैल छबीली थी, दिल में एक चुभनसी थी, ये दुनिया अलबेली थी, मन में एक पहेली थी, मैं सबके बीच अकेली थी। देखिए यहाँ पर जैसे ही किशोर अवस्था आती है, युवा अवस्था आती है, जवानी की अवस्था आती है, तो उसमें लज्जा का आना स्वाभाविक है। तो कवित्री कहती है कि बचपन के बाद जब मैं किशोर अवस्था में प्रवेश करती हूँ तो मेरी आंखों में कुछ लज्जा का भाव आ गया है, मेरी आंखें कुछ लज्जा महसूस करने लगी है, मेरे मन में अनेक प्रकार की सरस अभिव्यक्तियाँ हैं, मेरे मन में उल्लास है, जीवन, आगामी जीवन के रंगीले सपने देखकर वो उमंग से भर गया है। युवा अवस्था की उमंग मेरे कानों में मीठे मीठे गीत सुनाने लगी है। युवा अवस्था में आगे किन किन सपनों को साकार करने का अवसर मिलेगा, किस प्रकार का जीवन जीने का अवसर मिलेगा, ये जो संगीत की तान है वो अभी से मुझे सुनाई देने लगी है, क्योंकि मैं इस अवस्था तक पहुंचते पहुंचते बिल्कुल चंचल और शोक प्रिय छैल छबीली एक युवती बन गई हूँ।
इस किशोर अवस्था की आयु में मेरे दिल में एक चुभन सी भी है, टीस सी भी है, क्योंकि मेरा जो बचपन है वो बीत गया। तो यहाँ पर पंक्ति देखिए, दिल में एक चुभन सी थी। दिल में चुभन क्यों थी? क्योंकि लेखिका का, कवित्री का जो एक बचपन था, एक सुखमय जो बसंत था, ये सुखमय जो जीवन था, बचपन था, वह बीत गया। इस बात की कवित्री को कसक है, टीस है। और अब कवित्री कह रही है कि जैसे ही मैं नई नई युवा अवस्था को प्राप्त हुई हूँ तो मुझे यह लग रहा है कि मैं इस दुनिया के बीच में अकेली हूँ। इस समय किशोर अवस्था में मेरे मन में अनेक प्रकार के आगामी जीवन को लेकर भाव उठ रहे हैं और उन भावों के बीच आज मैं किशोर अवस्था में पहुँच पहुँचने के बाद अपने आप को अकेली महसूस कर रही हूँ। पहले जो मेरा पूरा घर साथ था, मेरा जीवन सुखमय था, मेरा बचपन सुखमय था, मैं सबकी चहेती थी, सबके बीच में हंसती खेलती कूदती थी, स्वच्छंद थी। आज मैं अपने आप को ठगा महसूस कर रही हूँ, आज मैं अपने आप को अकेली महसूस कर रही हूँ। आगे क्या कह रही है कवित्री? मिला खोजती थी जिसको हे बचपन ठगा दिया तूने, अरे जवानी के फंदे में मुझको फंसा दिया तूने। माना मैंने युवा काल का जीवन खूब निराला है, माना मैंने युवा काल का जीवन खूब निराला है, आकांक्षा पुरुषार्थ ज्ञान का उदय मोहने वाला है। कवि बचपन को ही संबोधित करके कह रही है कि हे बचपन, हे मेरे बचपन, तुम मुझे एक बार अवश्य मिले थे, लेकिन मुझे मिलने के बाद एक तरीके का तुमने मुझे धोखा दिया। मैं आज तुम्हें खोज रही हूँ, लेकिन तुम मुझे एक बार मिलकर मुझको छोड़ दिया। इस तरह लेखिका कह रही है कि हे बचपन, तुमने मेरे साथ धोखा किया है, मुझे ठगा है। क्योंकि जिस प्रकार बचपन की अवस्था बीती, युवा अवस्था आई, तो लेखिका को यह लग रहा है, कवित्री को यह लग रहा है कि बचपन ने किशोर अवस्था के रूप में, जवानी के रूप में उसके गले में एक फंदा डाल दिया है। इसलिए वह कह रही है कि हे बचपन, मैं यकीनन तौर पर यह मानती हूँ कि मेरी ये युवा अवस्था जीवन की एक अनोखी अवस्था है, जिसमें आकांक्षा, पुरुषार्थ और ज्ञान का उदय भी मेरे हृदय में होगा। सब कुछ ये मोहक मोहक है, लेकिन मेरी दृष्टि में ये एक मोह माया है। तो यहाँ पर कवित्री यह कह रही थी कि मिला खोजती थी जिसको हे बचपन ठगा दिया तूने, अरे जवानी के फंदे में मुझको फंसा दिया तूने। माना मैंने युवा काल का जीवन खूब निराला है, आकांक्षा पुरुषार्थ ज्ञान का उदय होने वाला है। तो हमने यहाँ ये पढ़ा कि कवित्री ने कहा कि हे मेरे बचपन, तू मुझे मिला लेकिन मुझे छोड़कर चला गया। इस तरीके से तुझने या तुमने मेरे साथ में ठगी की है, धोखा किया है और बचपन से निकाल कर जवानी का जो फंदा है वो मेरे गले में डाल दिया है। मैं ये मानती हूँ कि युवा अवस्था का ये जीवन खूब निराला है, अनेक सपनों से युक्त है, रंगीला है, जिसमें आकांक्ष आकांक्षा पुरुषार्थ और ज्ञान का उदय भी होगा, लेकिन मेरे लिए यह एक बचपन के मुकाबले दुखदाई समय है। आगे कवित्री क्या कह रही है? कवित्री कह रही है, किंतु यह झंझट है भारी, युद्ध क्षेत्र संसार बना, चिंता के चक्कर में पड़कर जीवन भी भार बना। आजा बचपन एक बार फिर दे दे अपनी निर्मल शांति, व्याकुल व्यथा मिटाने वाली ये अपनी प्राकृतिक विश्रांति। अब कवित्री पुकार कर रही है, अब कवित्री बचपन को बुला रही है। कवित्री कह रही है कि हे मेरे बचपन, तू एक बार पुनः मेरे जीवन में आ जा, क्योंकि युवा अवस्था में ये देखिए ऊपर पंक्ति देखिए, किंतु यह झंझट है भारी, युद्ध क्षेत्र संसार बना, चिंता के चक्कर में पड़कर जीवन भी अब भार बना। कवित्री कह रही है कि हे मेरे बचपन, यह युवा अवस्था का झंझट, यह मोह माया का झंझट बहुत भारी है और मेरे लिए यह संसार है एक तरीके से युद्ध का क्षेत्र बन गया है। जिस प्रकार युद्ध के क्षेत्र में लड़ना बहुत मुश्किल होता है, बहुत कठिन होता है, उसी प्रकार युवा अवस्था की इस उम्र में जीवन जीना बहुत कठिन है, क्योंकि मनुष्य चिंता में पड़कर जीवन को भार समझने लगता है और वह अनेक प्रकार के विपदाएं, अनेक प्रकार के संकट है, उनसे घिर जाता है। इसलिए हे बचपन, तुम एक बार फिर से मेरे जीवन में आ जाओ। मेरे जीवन में जो भी चिंताएं हैं, जो भी दुख है, जो भी परेशानियां हैं, जो भी व्याधियां हैं, जिससे मेरा यह शरीर, मेरा जीवन यह घिरा हुआ है, उससे मुझे एक बार छुटकारा दिलाओ और मुझे वही बचपन की निर्मल शांति पुनः प्रदान करो। तो मुझे संसार की जितनी भी व्याकुलताएं हैं, जितनी भी व्यथाएं हैं, उनको मिटाकर मेरे शरीर को आराम प्रदान करो और एक सी शांति प्रदान करो जैसी शांति मेरे बचपन में थी। आगे कवित्री क्या कह रही है? वह भोली सी मधुर सरलता, वह प्यारा जीवन निष्पाप, क्या आकर फिर मिटा सकेगा तू मेरे मन के संताप। कवित्री कह रही है कि हे मेरे बचपन, मेरे जीवन की वह बाल्यावस्था, मेरे जीवन का वह बचपन, मेरे जीवन का वह भोलापन, मेरे जीवन की वह जो मधुरता थी, जिसमें किसी प्रकार का कोई पाप नहीं था, किसी प्रकार की कोई बुराई नहीं थी, वह उनसे सदैव मुक्त था। क्या वह बचपन मुझे पुनः मिल सकता है? क्या तुम आकर मेरे मन के कष्टों को मिटाकर मुझे वह बचपन पुनः प्रदान कर सकते? कहने का आशय यह है कि कवित्री कहती है, अपने बचपन से कह रही है कि हे बचपन, तुम एक बार पुनः मेरे जीवन में आ जाओ। और ऐसा कवित्री जब सोचती है तो उसी आशा के अनुरूप कवित्री को अपने बचपन के रूप में एक बेटी मिलती है और उसको देखकर कवित्री को अपना बचपन पुनः मिल गया ऐसा लगता है। तो आगे की पंक्तियों में देखिए, बचपन को बुला रही थी बोल उठी बिटिया मेरी। कवित्री कह रही है कि मैं बचपन को बुला रही थी, बोल उठी बिटिया मेरी, नंदन वंशी फूल उठी वह छोटी सी कुटिया मेरी। कवित्री कह रही है कि मैं बचपन को बुला ही रही थी, बचपन की मधुर स्मृतियाँ याद कर ही रही थी कि वह बचपन मेरी छोटी बेटी के रूप में मेरे सामने आया। और जिस समय मेरी बेटी का मेरे घर में आगमन हुआ तो मेरी छोटी सी कुटिया थी, वह देवराज इंद्र के उद्यान के समान खिल उठी और वह खुशियों से भर गई। कहने का आशय यह है कि जब मेरी बेटी का जन्म हुआ तो मुझे अपना जो बचपन था उसको पुनः जीने का एक अवसर मिला। माओ आगे है, माँ ओ कहकर बुला रही थी, मिट्टी खाकर आई थी, कुछ मुंह में कुछ हाथ में लिए मुझे खिलाने आई थी। कवित्री अपनी बेटी के बारे में कह रही है कि वह बेटी माँ कहकर मुझे बुला रही थी, वह मिट्टी खाकर आई थी और वह मिट्टी खाने के बाद कुछ मिट्टी उसने खाई थी, कुछ उसके हाथ में थी और बाल मन की जो चेष्टाएं हैं उसके कारण वह कुछ मिट्टी मुझे भी खिलाने के लिए आई थी। आगे कवित्री कह रही है, मुंह पर थी आह्लाद लालिमा, विजय गर्व था झलक रहा, मैंने पूछा यह क्या लाई, बोल उठी माँ खाओ, हुआ प्रफुल्लित हृदय खुशी से, मैंने कहा तुम खाओ। तो देखिए यहाँ पर कवित्री के भाव देखिए, बहुत आनंदित वात्सल्य रस है यहाँ पर। कवित्री कह रही है कि जिस समय वह मेरी बेटी मिट्टी खाकर आई थी और मुझे मिट्टी खिलाना चाह रही थी, उस समय वह कितनी खुश थी, कितनी प्रसन्नचित थी, उसका अंग अंग है वो प्रसन्नता से प्रफुल्लित हो रहा था, उसकी आंखें हैं वो आश्चर्य के कारण और खुशी के कारण चमक रही थी, उसमें ऐसा भाव झलक रहा था, उसका चेहरा है वो उल्लास से भरा हुआ था, जिस पर लालिमा और विजय का गर्व है वो स्पष्ट दिखाई दे रहा था। अर्थात कवित्री कह रही है कि वह मेरी बेटी जो स्वयं मिट्टी खा के आई है और मुझे भी मिट्टी खिलाने के लिए लेकर आई है, तो खुद मिट्टी खाकर आई है और माँ को खिलाने के लिए आई है, इस बात का भाव जब उस बेटी के मन में आता है तो उसका चेहरा बहुत ही प्रसन्नचित लगता है। लेखिका कह रही है, कवित्री कह रही है कि मैंने बेटी से उत्सुकतापूर्वक पूछा कि तुम क्या लाई हो, तो उसने बाल सुलभ चेष्टा के कारण कहा कि माँ मैं मिट्टी लाई हूँ, तुम भी ये मिट्टी खाओ। तो यहाँ पर एक पंक्ति आई है, माँ तुम भी इस मिट्टी को खाओ। तो यहाँ पर बालकों की एक तुतलाती जो जुबान होती है, उनकी एक जो प्यारी सी बोलने का जो प्यारा सा तरीका होता है, उसको यहाँ पर कवित्री प्रकट कर रही है। और वह कह रही है कि उसकी तुतलाती हुई वाणी सुनकर मेरा मन है मन है वो बहुत ही अधिक प्रफुल्लित हुआ और मैंने उसको प्रत्युत्तर में कहा, बहुत ही प्रसन्नतापूर्वक मैंने कहा कि इसको तुम खाओ। अब कवित्री कह रही है, पाया मैंने बचपन फिर से, बचपन बेटी बनाया, उसकी मंजू मूर्ति देखकर उसमें नव जीवन आया। मैं भी उसके साथ खेलती खाती हूँ तुतलाती हूँ, मिलकर उसके साथ स्वयं भी बच्ची बन जाती हूँ। अब यहाँ पर कवित्री कह रही है कि उस बेटी के रूप में मेरा नया बचपन पुनः आया है। मेरा जो बचपन था वह बेटी के रूप में घूम फिर कर पुनः मेरे तक पहुंचा है। वह बचपन बेटी बनकर आया है। मैं उसकी भोली भाली सुंदर सी मूर्ति देखकर नवजीवन की आशा में आनंदित होने लगती हूँ। आशय यह है कि वह बेटी है, उसकी चेष्टाओं को देखकर, उसके खेलने के तरीके को देखकर लेखिका को यह लगता है कि मेरा बचपन पुनः लौट आया है। तो यहाँ पर कवित्री यही कह रही है, सॉरी आप जब भी व्याख्या करें तो उसमें कवित्री लिखें, बार बार लेखिका शब्द अनायासी बोला जा सकता है, लेकिन आप कवित्री पढ़ें। तो कवित्री कह रही है कि अब मैं उसके साथ में खेलती हूँ, खाती हूँ, उसकी तुतलाती वाणी जब वह बोलती है तो मैं वे वैसा ही अनुसरण करती हूँ और ऐसा कर कर करके मैं स्वयं बच्ची बन जाती हूँ और इस प्रकार मुझे अपने बचपन का आभास होने लगता है। मुझे यह लगता है कि मेरा बचपन बेटी के रूप में पुनः लौट आया। अंतिम अंतरे में कवित्री क्या कह रही है? अंतिम अंतरे में कह रही है कि मैं भी उसके साथ खेलती खाती हूँ, तुतलाती हूँ, मिलकर उसके साथ स्वयं भी बच्ची बन जाती हूँ। जिसे खोजती थी वर्षों से, अब जाकर उसको पाया है। भाग गया था मुझे छोड़कर, वह बचपन फिर से आया है। तो कवित्री कह रही है कि मैं मेरी बेटी के साथ तुतलाती वाणी में बोलती हूँ, उसके साथ खेलती हूँ, उसके साथ हंसती हूँ, उसके साथ शब्द क्रीड़ाएँ करती हूँ और तुतलाती वाणी का मैं अनुसरण करती हूँ और ऐसा करके उस बच्ची के साथ खेल का हिस्सा बन के मैं स्वयं बच्ची बन जाती हूँ और बालकों के समान आचरण करने लगती हूँ। आज मुझे बड़ी खुशी है कि मेरा बीता हुआ बचपन, जिसको मैं कई वर्षों से, लंबे समय से खोज रही थी, वह मुझे आज मेरी बेटी के रूप में वापस मिला है। तो पुनः मेरी बेटी के रूप में मुझे बचपन मिला है। जो मुझे छोड़कर भाग गया था, आज वह फिर से मुझे मिल गया है। बेटी के कारण मुझे जो मेरा बचपन है वह पुनः मिला है। बचपन का जो सुख था, बचपन का जो आनंद था, उसको भोगने का एक सुअवसर बेटी के रूप में मुझे पुनः प्राप्त हुआ है। तो प्रिय विद्यार्थियों, यह एक ऐसी वात्सल्य रस से ओतप्रोत कविता थी सुभद्रा कुमारी चौहान की, जिसमें वात्सल्य रस था। काव्य गुण की बात करें तो यहाँ पर प्रसाद नामक काव्य गुण था, पांचाली नामक काव्य रीति, अनुप्रास अलंकारों का भी प्रयोग हुआ। स्वाभाविक उक्ति है तो स्वाभावोक्ति अलंकारों का प्रयोग हुआ। मानवीकरण अलंकार का भी प्रयोग यहाँ पर हुआ है। और इस प्रकार की जो शब्दावली थी वो सहज, सरल और प्रवाहमयी भाषा थी। आम बोलचाल के शब्दों का प्रयोग भी इस कविता में कवित्री ने किया है। तो इस प्रकार की बातें आप विशेष तौर पर जो व्याख्या में विशेष होता है वहाँ पर लिखें। उम्मीद करता हूँ आज का ये पाठ आपको बहुत पसंद आया होगा। इस पाठ से संबंधित आपकी किसी प्रकार की शंका है या आपके पाठ्यक्रम को लेकर आपका किसी प्रकार का प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय जरूर दें। चैनल को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना न भूलें। धन्यवाद।